हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बालों को तेजी से बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए। दोस्तों, पतंजलि का केश कांति तेल बालों को जड़ों से मजबूत और हेल्दी बनाकर प्राकृतिक पोषण देता है और बालों को तेजी से बढ़ाता है। बाजार में मिलने वाले तेल और शैम्पू मिनरल ऑयल और केमिकल से बने होते हैं। इस तरह के शैम्पू और तेलों को यूज करने से बालों की हेल्थ पर बुरा असर पड़ता है। पतंजलि केश कांति hair oil में आंवला, भृंगराज, नीम, ब्राह्मी, जटामासी जैसी चीजें होती हैं जो बालों के लिए बहुत अच्छी होती हैं। अब देखते हैं कि इस तेल का यूज कैसे करना है। इस तेल को रात को सोने से पहले अपने बालों में और सिर पर अच्छी तरह लगाना है। तेल की क्वांटिटी अपनी जरूरत के हिसाब से ले सकते हैं। अपनी उंगलियों की हेल्प से बालों और सिर में इस तेल से अच्छी तरह मालिश करनी है। मालिश करने के तुरंत पहले बालों को धोना नहीं है। अच्छी तरह मालिश करने का मतलब ये नहीं है कि बहुत दबाकर और रगड़कर मालिश करनी है। बहुत ज़्यादा दबाकर या रगड़कर मालिश करने से बालों के कमज़ोर होने का खतरा रहता है। इस तरह रात को सोने से पहले पाँच सात मिनट सिर और बालों में इस तेल की मालिश करनी है। इसके बाद बालों पर कोई कपड़ा या कैप नहीं लगाएं, क्योंकि इससे एयर और हीट का फ्लो नहीं हो पाता। इसकी जगह तकिए पर पुराना कपड़ा बिछा सकते हैं ताकि तेल से आपका तकिया और बिस्तर खराब ना हो। इस तेल की मालिश करके सो जाना चाहिए, जिससे कि तेल रात भर बालों में लगा रहे। रात का टाइम किसी भी तरह की हीलिंग के लिए सबसे अच्छा टाइम होता है। इससे बालों की जड़ें स्ट्रांग होने लगती हैं। अब आपको सुबह उठकर बाल हर्बल शैम्पू से ही धोने हैं। इसके लिए भी पतंजलि का केश कांति शैम्पू यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये भी हर्बल शैम्पू है, केमिकल्स और मिनरल ऑयल्स इसमें नहीं हैं। बाल धोने के बाद हल्के हाथों से एक साफ तौलिए से सिर और बालों को पोंछकर फिर से सिर में थोड़ा सा केश कांति hair oil लगा सकते हैं। अगर सुबह इस ऑयल को नहीं लगाना चाहें तो आंवले का तेल, बादाम का तेल या नारियल का तेल भी लगा सकते हैं। इस तरह जिस दिन भी शैम्पू करना हो उससे एक रात पहले अपने बालों, सिर और बालों की जड़ों में केश कांति hair oil से मालिश करनी चाहिए। इस विधि को हफ्ते में एक बार से लेकर तीन बार तक यूज किया जा सकता है। अब मैं आपको कुछ सावधानियां बता रहा हूं जो आपको इस रेमेडी को यूज करते टाइम फॉलो करनी है। कोल्ड ड्रिंक्स, फास्ट फूड से दूर रहना चाहिए क्योंकि ये हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते। ये बालों की जड़ों को कमजोर करते हैं जिससे बाल गिरते हैं और उनकी ग्रोथ भी नहीं होती है। बालों की ग्रोथ के लिए ऐसी चीजें खानी चाहिए जिनमें आयरन खूब होता है। इसके लिए हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, मेथी, मटर, बीन्स वगैरह, ड्राई फ्रूट्स यानी बादाम, किशमिश वगैरह खाने चाहिए। इस तरह आप अपने बालों को दे सकते हैं लंबी उम्र का वरदान। ऐसे ही और हेल्थ के वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।